बहनों भाइयों नमस्कार, जय माता की। मैं हूं पंडित दिनेश नारायण पांडे और आप देख रहे हैं अपना लोकप्रिय चैनल ग्रहवाणी। बहनों भाइयों, हथेली की रेखाएं हमारे आगत भविष्य की कुछ घटनाओं की संकेतक होती हैं। हमारा भविष्य कैसा रहने वाला है इसका संकेत देती हैं। हथेलियों में कुछ विशिष्ट तरह के चिन्ह भी होते हैं। क्या है इनका अर्थ, शास्त्र क्या कहते हैं, आइए चर्चा करता हूं इस विषय पर। बहनों भाइयों, जिस व्यक्ति की हाथ की अंगुलियों में चक्र बने हों, हथेली में चक्र बने हों, ऐसा व्यक्ति महापुरुष होता है। शास्त्र कहते हैं कि अगर दस उंगलियों में चक्र हो तो वो व्यक्ति राजा की तरह होता है या राजा बनता है। और अगर शंख बने हों तो ऐसा व्यक्ति अध्यात्म की के क्षेत्र में सफल होता है और महायोगी होता है। बहनों भाइयों, हथेली में हथेली में भी कहीं अगर शंख का चिन्ह बना हो तो महाधनी होने का संकेत होता है। यह चिन्ह जितना अधिक स्पष्ट होता है, जितना साफ दिखता है, उतना ही ज़्यादा धन योग होता है। लेकिन हथेली में जब शंख बना हो तब। बहनों भाइयों, जिस व्यक्ति के हाथ में तीर का निशान हो वो बुद्धिमान होता है, विद्यावान होता है, गुणी होता है। और जिस व्यक्ति की हथेली में कमल का चिन्ह होता है वो बहुत भाग्यशाली होता है, चतुर होता है, बुद्धिमान होता है। हथेली में मछली का निशान होना व्यक्ति को भाग्यशाली बनाता है। ऐसा व्यक्ति अपने क्षेत्र में सफलता के सर्वोच्च शिखर पर पहुंचता है। मछली का निशान हथेली से बाहर की ओर न जाता हुआ हो, हथेली से अंदर की ओर आता हुआ हो तो श्रेष्ठ परिणाम मिलते हैं। हथेली में धनुष का चिन्ह सूरवीरता की निशानी है, लोकप्रियता की निशानी है। हथेली में रथ का चिन्ह बना हो तो समाज में यश प्रतिष्ठा तो मिलती ही है। ऐसे व्यक्ति बड़े-बड़े उद्योगों के मालिक होते हैं और बड़े परिवार के मालिक होते हैं। हथेली में कछुए का चिन्ह अगर बना है तो ये सफलता की निशानी है और भाग्यशाली होने की सूचना है। हथेली में स्वास्तिक का चिन्ह होना बहुत शुभ होता है, भाग्यवान होता है ऐसा व्यक्ति, धनी होता है, राजा के समान जीवन व्यतीत करता है और बुढ़ापे में सुखी होता है और प्रतिष्ठित बना रहता है।
यानी जो धन और वैभव यश प्रतिष्ठा है वो पूरे जीवन में रहती है उसके। हथेली में पेड़ का चिन्ह धनी होता है, बनाने का संकेत होता है और राजसी सुख मिलने का संकेत होता है। हथेली में घड़े का चिन्ह अगर बना है तो ऐसे जातक की समस्त इच्छाएं पूरी होती हैं। यव का चिन्ह हो तो भाग्यशाली होने का संकेत है। अंगूठे के मूल में यव का बना होना बहुत शुभ माना जाता है और अंगूठे के प्रथम पोर में भी यव बना होना राजयोग देता है, सरकारी नौकरी देता है। हथेली में मंदिर का शेप बना हो, मंदिर की आकृति बनी हो, तो ऐसा व्यक्ति धर्म के क्षेत्र में यश पाता है, प्रसिद्ध होता है। हथेली में कमंडल का चिन्ह बना होना ये भी तपस्वी और महान योगी आध्यात्मिक जीवन का संकेत होता है। हाथ में झंडे का, ध्वज का चिन्ह बना होना ज्ञानी, बुद्धिमान और सम्मानित होने का संकेत होता है। हथेली में अंकुश का चिन्ह बना होना महाधनी होने का संकेत देता है। कहा जाता है कि ऐसा व्यक्ति महलों में निवास करता है, यानी उसका जो निवास स्थान होता है वो बहुत श्रेष्ठ होता है। अगर हथेली में मोर का चिन्ह बना हो तो ऐसे व्यक्ति को ननिहाल से सुख मिलता है, प्रॉपर्टी मिलती है। और हथेली में त्रिशूल का चिन्ह ईश्वर की कृपा और सुख समृद्धि का परिचायक होता है। बहनों भाइयों, आप अपनी हथेली देखिए और ढूंढिए कहीं कोई निशान आपकी हथेली में तो नहीं है इस तरीके का। आप सुखी रहें, समृद्ध रहें। और मेरा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। हम आपके आभारी रहेंगे। प्रेम से बोलिए जय माता की।